पिछले कुछ समय से दुनिया भर में AI यानी Artificial Intelligence की धूम मची है। आज से एक दशक पहले जिस तरह गूगल अचानक लोगों की जरूरत बन गया था, ठीक उसी तरह आज AI भी लोगों की आम जिंदगी का हिस्सा बनता नजर आ रहा है। AI के ऐसे कुछ टूल्स हैं जो लोगों के लिए काफी मददगार साबित हो रहे हैं। चैट जीपीटी का नाम तो आपने सुना ही होगा। ये भी एक ऐसा ही प्लेटफॉर्म है, यहाँ आप कोई भी सवाल पूछ लीजिए, आपको उसका लिखित जवाब मिल जाएगा। धीरे धीरे AI पूरी दुनिया पर कब्जा करता जा रहा है। ऐसे में इस रिपोर्ट में विस्तार से समझेंगे कि पूरी दुनिया AI पर क्यों निर्भर है और Super Power देशों की तुलना में भारत कहाँ है। तो सबसे पहले समझते हैं कि आखिर AI है क्या। इंसान को धरती का सबसे बुद्धिमान जीव माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इंसानी दिमाग किसी भी टास्क को कर सकता है। वहीं जब एक मशीन किसी काम को इंसानों की तरह सोच समझ कर करने लगे तो उसे Artificial Intelligence कहा जाएगा। साल 1950 में इसी परिभाषा के साथ किसी मशीन को AI माना गया। हालाँकि समय के साथ विकसित होती टेक्नोलॉजी के साथ मशीन को लेकर इस परिभाषा में भी कई बदलाव हुए। अब AI पर पूरी दुनिया कैसे निर्भर है उसे समझते हैं। AI की शुरुआत 1950 के दशक में हुई थी। Artificial Intelligence का मतलब है बनावटी तरीके से विकसित की गई बौद्धिक क्षमता। AI के जरिए ही कंप्यूटर सिस्टम या रोबोटिक सिस्टम तैयार किया जाता है। Artificial Intelligence इसके बारे में अध्ययन करता है कि मानव मस्तिष्क कैसे सोचता है और समस्या का हल करते समय कैसे सीखता है, कैसे निर्णय लेता है और कैसे काम करता है। धीरे धीरे AI देशों की जरूरत कैसे बनने लगा। वर्तमान में AI यानी Artificial Intelligence का इस्तेमाल कई अलग अलग क्षेत्रों में किया जा रहा है। उदाहरण के लिए चैट बॉट ही ले लीजिए, इसका नाम आपने सुना होगा। दुनिया की कंपनियां आजकल चैट बॉट का इस्तेमाल कस्टमर सपोर्ट के लिए कर रही हैं। चैट बॉट आपको लगभग हर बैंक की ऑनलाइन सर्विस में मिल जाएगा। इसके अलावा पिछले पाँच सालों में सिक्योरिटी सिस्टम में भी AI का इस्तेमाल बढ़ा है। सात देशों की सीमा पर सुरक्षा में मदद कर रहा है AI. वर्तमान में दुनिया के सात देश ऐसे हैं जो AI के जरिए सीमा की सुरक्षा कर रहे हैं। इन देशों में america, चीन, ब्रिटेन, इजराइल, कनाडा, भारत और नाइजीरिया शामिल हैं। AI इस्तेमाल के Super Power देशों की तुलना में भारत कहाँ है? AI के आंकड़ों के अनुसार भारत अभी इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के लगभग दसवें पायदान पर है। हालाँकि वर्तमान में भारत में लगभग 2000 AI स्टार्टअप हैं। इस क्षेत्र में इतना तेजी से बदलाव हो रहा है कि कुछ ही साल में भारत सबसे बड़े Super Power के रूप में उभर सकता है। भारत AI के इस्तेमाल के मामले में कहाँ? भारत की बात की जाए, नीति आयोग ने 2019 में AI के लिए संस्थागत तरीके से काम करना शुरू किया। इसी साल जून के महीने में मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन के समर्थन से नैसकॉम का नेशनल AI पोर्टल लाइव हो गया। भारत में वर्तमान में 40 लाख से ज्यादा सॉफ्टवेयर डेवलपर और 2024 तक भारत विश्व के दूसरे देशों की तुलना में सबसे ज्यादा सॉफ्टवेयर डेवलपर वाला देश हो जाएगा। AI अडॉप्ट कर इस पर काम करने वाले डेवलपर्स की संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है। अगर हम AI टेक्नोलॉजी के टॉप 10 देशों की बात करें तो सबसे पहले नंबर पर america है, दूसरे पर चीन, तीसरे पर ब्रिटेन और चौथे नंबर पर इजराइल है। इजराइल के बाद Canada, France, Bharat, Japan, Germany और सिंगापुर का नाम भी शामिल है। ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए PunjabKesari.com और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।